दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ इतनी अच्छी दबा आपको पास है ऐसे ही कुछ और दबाएं बताओं आपको जो आपके ही घर में हैं आपको अगर बहुत गंबीर सिर्दर्द होता है माई क्रेंटी, किस्थिती इतनी अच्छी दबा आपके घर में हैं मैथी का दाना आदा चमच मैथी दाना रात को पानी में भिगो दीजे रात पर उसको रखिए, सुबह मैथी दाने को चबा के खाईए और पीछे ते पानी पी लिए ये सिर्दर्द भी चीद कर देदा है और एक अच्छी दबा है सिर्दर्द की गाय का देशी घी नाक में एक एक भूम डालकर रात को सोना देशी गाय का घी हलका गरम करिए और रात को नाक में एक एक भूम डालकर सो जाएए इससे भी सिर्द के सभी तरह के दर्द चीद होते है और देशी गाय का घी जब आप नाक में डालेंगे तो इससे सिर्दर्द चीद होता है ये तो एक बीमारी है और एक बीमारी इस से चीक होती है जिनको नाग से अक्षर खून निकलता है और जिनकी नक्सीर की बीमारी है नाग पड़ जाती है, खून निकलता है उनकी बीमारी भी यही देशी गाय के घी से चीक होती है और एक बीमारी इस से चीक होती है जो लोगों को रात में नीद नहीं आती और बिस्तर पे करबटें बरूलते रहते हैं उनकी नात में गाएका धी डाले के सो ये बहुत अच्छी नीद आता है और एक बीमारी इससे चीक होती है जिन लोगों की अक्सर नात बंद हो जाती है और भू से सांस लेते हैं उनकी नात में देशी गाएका धी डाले हैं तो नात के एक दम खुण जाती है और एक बीमारी इससे चीक होती है कोई लोग रात को सोते समय नात से बहुत आवाज करते हैं खर्राटे लेते हैं सोने वाला तो मस्त सोता है उसका पड़ोसी विचारा परेशान होता है तो जिनको खर्राटे आने की बीमारी है जिनकी नात मचती है उनकी अपनी देशी गाएगा भी डालिये हमका गरम करके हमेशा के लिए नात बजना बंग हो जाएगा इतनी अच्छी दवा है और एक बीमारी में ये दवा काम आती है कि जब किसी को सर्दी हो नजला हो बार बार सर्दी हो बार बार नजला हो नाक से छीक आती हो नाक से बार बार पानी निकलता हो ऐसे सभी लोगों को कहिए कि वो देशी गाएगा भी नाक में डाल के सोई चीके आना बंद होगा नाक से पानी आना बंद होगा और नाक की कई भीमारियां नीदो अब देशी गाय का घी कहां से मिलेगा आप देशी गाय का दूद धरी दिये दूद को दही बनाईए दही से मक्खन निकालिए मक्खन को गरम करिए फिर जो गी बनेगा, ये घी नांक में लालेए, ये घी काम अश्वशों में बहुत सारी माते говорит, मल्लाई से घी निकालती है, वह अच्छा तरीका नहीं है, पहले दूझ को गरम करके दही जमाएं, दही का मठह बनाएं, उससे मक्खन मिकले, मखन को गरम करके घी बने वही घी अच्छा तो आपकी बहुत पीमारियों में ये काम होता दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें और हाँ, हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूलें